हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं Anurag Maurya. तो हम आज इस वीडियो के माध्यम से सीखने वाले हैं कि आधार कार्ड और पैन कार्ड दोनों एक साथ लिंक हैं अथवा नहीं लिंक हैं तो उसका स्टेटस कैसे चेक करते हैं। तो देरी न करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को बताते हैं। तो सबसे पहले हम अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर जाते हैं, क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हम लिखते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। जैसे हम इन लिखते हैं वैसे हमारे नीचे लिखा आ जाता है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। हम इसी पर ऐसे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कैसा इंटरफेस आता है। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। इसमें पहले ही लिंक पर हम ऐसे क्लिक कर देते हैं। ऐसे लिंक पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारा कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इसको हम स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर लिंक का आधार लिखा हुआ है, यहाँ पर हम ऐसे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि हमारा अगला इंटरफेस कैसे आता है। जिस भी तरीके से आएगा उसमें अपनी जानकारी दर्ज करेंगे, दर्ज करते हैं। जैसे हमारा ये खुल गया है, अब इसमें थोड़ा लोडिंग ले रहा है, ये पेज हमारा थोड़ा रिफ्रेश हो रहा है। अब इसमें लिखा हुआ है एक दो तीन, यानी कि हमारा तीन चरणों में हमारा आधार स्टेटस चेक होगा, यानी कि लिंक होगा। तो हम तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर सब नीचे आते हैं, स्क्रॉल करते हैं थोड़ा। यहाँ पर लिखा होता है इंटर पैन नंबर, तो हम यहाँ पर पैन नंबर डालते हैं और आधार नंबर यहाँ पर आधार नंबर डालते हैं। तो हम देरी न करते हुए जल्दी जल्दी डाल लेते हैं। अब जैसे पैन नंबर कह रहा था, यहाँ पर पैन नंबर डालेंगे, जो भी पैन नंबर हो जिसका वो पैन कार्ड नंबर डाला डालेगा अपना, जैसे जो भी हो वो डालना है आप लोगों को, जो भी हो जैसा है वैसा ही डालना है। जैसे हम डाल ले रहे हैं, जो भी आधार पैन कार्ड नंबर होगा वही डालना है आप लोगों को। जैसे हम डाल रहे हैं और अब यहाँ पर हम आधार नंबर डाल ले रहे हैं। आधार नंबर डाल रहे हैं, जो भी आधार नंबर हो।
आधार नंबर डाल रहे हैं। आधार नंबर डालने के बाद हम इसको स्क्रॉल करेंगे और नीचे जाएंगे। यहाँ पर लिखा है वैलिडेट, वैलिडेट पर क्लिक करेंगे इसे। तो इसमें हम देखते हैं लोडिंग के बाद इसमें बता रहा है your PAN PAN number दिखा हुआ है is already linked to given Aadhaar number लिखा, आधार और आधार नंबर लिखा हुआ। इसका मतलब है कि आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड ऑलरेडी लिंक है। Thank you, नमस्कार दोस्तों। यदि हमारी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।